Hello everyone, welcome to WayToOfficer. I hope you all are doing well. So आज है हमारा डे फाइव। डे फाइव का टू डू लिस्ट आपके सामने है, जो कि आपको कल करना है, सेवनटीन सितंबर को करना है। ओके, तो आइए एक बार क्विकली देख लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इसमें इंक्लूड हैं और कुछ एक नई चीज़ें भी हैं जो आपको आपकी प्रिपरेशन में आपको बहुत हेल्प करने वाली हैं। तो वीडियो में बने रहिए और वीडियो पूरा अच्छे से देख लीजिए। सबसे पहले इंग्लिश, इसमें हम लोग जो डेली करते हैं वो है हमारा न्यूज़पेपर रीडिंग प्लस वोकैब। इसको हम कभी स्किप नहीं करने वाले हैं क्योंकि इंग्लिश में यही चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है। और वोकैब की अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो आप मेरे telegram channel से जुड़ सकते हैं, वहाँ पर मैं डेली वोकैब प्रोवाइड करती हूँ, तो आपको वोकैब डेली मिलती रहेगी। ओके, और न्यूज़पेपर रीडिंग आपको एक एडिटोरियल अच्छे से करना है। अगर अपने से कर लेते हैं आप तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं कर पाते हैं तो आप अमन बहल सर की क्लास यूट्यूब पर देख सकते हैं, तो वहाँ से सीख सकते हैं कि किस तरीके से एडिटोरियल पढ़ना है, किस तरीके से सेंटेंस की मीनिंग निकालनी है हमें। ओके, तो ये आप लगभग दे सकते हैं इसे डेढ़ घंटे, जैसे हम लोग हमेशा देते हैं, वन पॉइंट फाइव आवर दे सकते हैं इसे। प्लस हमने नाउन कर लिया है, प्रोनाउन कर लिया है, उसके सारे रूल्स अच्छे से प्रैक्टिस कर लिए हैं। अब आपको क्या करना है, एडजेक्टिव करना है। एडजेक्टिव में आपको आज प्रैक्टिस नहीं करनी है, आपको सिर्फ और सिर्फ वीडियो देखना है, या फिर आपके पास कोई बुक है तो वहाँ से आपको रूल्स पढ़ने हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, कैसे सेंटेंस को बनाते हैं, किस तरीके से एडजेक्टिव को आइडेंटिफाई करते हैं, तो सारी चीज़ें आपको उसमें देखनी है। इसको आप देख सकते हो दो से तीन घंटे, जैसे भी आपकी प्रिपरेशन है। अगर आपने पहले से पढ़ा है तो आपका एक घंटे में भी रिवाइज हो जाएगा, पहले से नहीं पढ़ा है तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लग सकता है, बट कोई बात नहीं, हम लोग इसे दो दिन देंगे तो आप आराम से इसे कर लेना, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे जो भी हमारे क्वेश्चन होंगे लाइक एरर, क्लोज टेस्ट, बहुत सारे क्वेश्चन में आपके काम आने वाला है। नेक्स्ट हम लोग मॉक, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। अब ये देख लीजिए, ये मॉक हम लोग देने वाले हैं। ये एक तरीके से हम सभी का टेस्ट है। और अगर आपने टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहीं पर हम लोग अपना स्कोर शेयर करेंगे। एक ही मॉक सब लोग देंगे, मैं उस मॉक का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी और उसी मॉक को हम सभी देंगे। मॉर्निंग में ही आपको कल मॉक देना है, जैसे आपने अगर न्यूज़पेपर पढ़ा मॉर्निंग में, उसके बाद आपको मॉक देना है और उस मॉक का स्कोर आपको शेयर करना है टेलीग्राम पर। एक ही मॉक इतने लोग देंगे, हज़ार लोग देंगे, तो हमें पता चलेगा कि कितने लोग से हम आगे हैं या कितने लोगों से हम पीछे हैं। तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगी, आप आज ही लॉगिन कर लीजिए अगर लॉगिन नहीं किया है तो। और कल आपको ये मॉक जरूर देना है क्योंकि कल हम लोग पहला टेस्ट ले रहे हैं। ओके, एक घंटे तो लग ही जाएंगे इसमें, प्री का मॉक है। ओके, उसके बाद एनालिसिस हम लोग टेलीग्राम पर ही करेंगे क्योंकि सभी लोग एक मॉक देंगे तो एक अच्छा एनवायरनमेंट बनेगा कंपटीशन का, तो वहीं पर हम लोग एनालिसिस भी कर लेंगे। ओके, नेक्स्ट है क्वांट। क्वांट में कल आपको पढ़ना है रेशियो एंड प्रपोर्शन, क्योंकि हमने परसेंटेज को पूरा चार दिन दिए हैं और चार दिन में हमने अच्छे से परसेंटेज को कंप्लीट कर लिया है। अगर कुछ बचा होगा तो कोई बात नहीं है, हम लोग धीरे-धीरे उसे रिवाइज करते रहेंगे, मॉक में आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी। ओके, कल आपको रेशियो प्रपोर्शन स्टार्ट करना है और इसमें होगा लेवल वन के क्वेश्चन। इसको आप आराम से दो घंटे दे सकते हो, क्योंकि देखिए इसमें बहुत ज़्यादा रेशियो प्रपोर्शन में समझने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं होता, प्रैक्टिस करने के लिए ज़्यादा कुछ होता है। जितनी प्रैक्टिस करोगे उतने अच्छे से आपको कॉन्सेप्ट समझ में आएंगे, उतने ही जल्दी क्वेश्चन बनने लगेंगे।
तो आपको इसको जितने भी आपके हिसाब से आपकी रिक्वायरमेंट होती है टाइम की, आप उतना दे सकते हो। मैंने दो घंटे लिखा है, थोड़ा जो बच्चे जिनको कॉन्सेप्ट पता है वो बिल्कुल एक घंटे में भी कर सकते हैं, पैंतालीस मिनट में कर सकते हैं, जिनको नहीं पता उनको थोड़ा टाइम तो लगेगा ही। नेक्स्ट है करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स के लिए अगस्त को हमने चार दिन दिया था, कल है पांचवा दिन, कल हम लोग सिर्फ रिवीजन करने वाले हैं। आप चाहो तो affairs cloud Q N A P D F जो हंड्रेड पी डी एफ आती है उससे रिवीजन कर लो, क्योंकि मैं उसी से रिवीजन करने वाली हूँ, या फिर आपने कोई और सोर्स को फॉलो किया था तो वहाँ से आप रिवीजन कर लेना। इसमें आपके लग जाएंगे मैक्सिमम दो तीन घंटे तो लग ही जाएंगे इसमें, तीन घंटे तक, क्योंकि पूरे वीक का रिवीजन करना है और एक साथ मंथली वाला रिवीजन करना, वीकली रिवीजन मत करना, कोई मंथली रिवीजन करना। जैसे अफेयर्स क्लाउड पढ़ा हुआ था तो अफेयर क्लाउड का मंथली हंड्रेड क्यू एन ए कर लेना, स्टडी आई क्यू पढ़ा है तो स्टडी आई क्यू का कर लेना मंथली, या आशीष सर से पढ़ा है तो वहाँ से उनका मंथली वाला कर लेना। तो इस तरीके से आपको करना है। प्लस डेली हम लोग जो आधे घंटे देते हैं, आपको सिर्फ एक बार पढ़ना है कि आज क्या क्या न्यूज़ आई है, तो आधे घंटे आप डेली को दे सकते हो। नेक्स्ट है रीजनिंग में हम लोग सिर्फ कोडिंग डिकोडिंग करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर इतनी सारी चीज़ें हैं इसलिए मैंने ईजी टॉपिक रखा है। कोडिंग डिकोडिंग में बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट कुछ है नहीं, सिर्फ आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस ही करनी है, सिर्फ अपना दिमाग लगाना है। तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन होते हैं इसके और आराम से बन जाते हैं, प्री लेवल के करने वाले हैं हम लोग। तो इसको आप एक घंटे, एक घंटे तो इनफ है कोडिंग डिकोडिंग के लिए, आप आराम से बहुत सारे क्वेश्चन कर सकते हो एक घंटे में। तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से देख सकते हो यहाँ पर। प्लस कल हम लोग करने वाले हैं एक घंटे दो डी आई करने वाले हैं और दो पजल करने वाले हैं, और ये दो डी आई और दो पजल मैं खुद आपको दूंगी, तो आपको वही चीज़ें करनी है। अगर आपके पास जब टाइम बचता है तो आप अपने अकॉर्डिंग अपना टाइम सेट कर सकते हो कि आपको और मॉक लगाना है या फिर और क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है किसी, तो ये आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। तो आपके टू डू लिस्ट में कल ये ये सारी चीज़ें हैं और जितनी भी पीडीएफ हैं वो सब आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगी, आपको वो कैप टेलीग्राम पर मिल जाएंगे, सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको मिल जाएंगे, वीडियो के लिंक मिल जाएंगे जहाँ से आपको पढ़ने हैं, प्लस मॉक का भी लिंक मिल जाएगा कि किस मॉक को आपको देना है। तो आप टेलीग्राम पर जुड़ जाइए और आपको मॉक का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी, तो वहाँ से भी आप देख सकते हो। एंड यस, ये हमारा टू डू लिस्ट है और तैयार हो जाइए कल के टेस्ट के लिए। कल सभी लोग मिलकर एक साथ टेस्ट देंगे और देखते हैं कि कौन कितना प्रिपरेशन कर चुका है, किसके प्रिपरेशन किस लेवल पर है और कितना इंप्रूवमेंट हमें करना है। ओके, सो यस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, बेस्ट ऑफ लक।